आज हम बनाएंगे Ramadan special एनर्जी मिल्क। इस एनर्जी मिल्क में आज हम बनाने जा रहे हैं बादाम दूध का शरबत। ये वो शरबत है जिसको बनाने में मैक्सिमम 10 से 15 मिनट टाइम लगेंगे, लेकिन जो रिजल्ट आएंगे ना इतना शानदार होगा कि आप लोग हैरान हो जाएंगे। ताकत से भरपूर बहुत ही मज़ेदार कम बजट में बनने वाली बादाम दूध का शरबत कैसे बनाते हैं आइए देखते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पर बादाम। बादाम को जो कि मैंने पूरी रात भिगो के रख दिया था ताकि जो है ना बादाम सॉफ्ट हो जाए और इसका छिलका जो है ना आसानी से उतर जाए। वज़न से बोलूँ तो यहाँ पर 100 ग्राम है बादाम। तो कप से मापो तो यहाँ पर मैंने आधा कप बादाम लिया। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ इसका जो बादाम का छिलका है ना कितनी आसानी से निकल रही है वो दिखाने का। देखिए तो ऐसे ही हमने सारे बादाम का छिलका जो है ना निकाल दिया है। बादाम का तो छिलका हमने निकाल दिया है। यहाँ पर लिया है मैंने एक मिक्सी ग्राइंडिंग जार। जार के अंदर शामिल करेंगे हम बादाम। तो यहाँ पर आप और एक चीज़ शामिल कर सकते हो, खजूर। तो यहाँ पर मैंने सारे बादाम शामिल करने के बाद यहाँ पर और एक कप मैंने मिल्क इस्तेमाल करूँगी। ये नॉर्मल टेम्परेचर वाला दूध है। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है, एकदम स्मूथ फाइन पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। तो देखिए पेस्ट तैयार हो गया है। तो दूध और बादाम का जो मिक्स है ना जितना चाहे उतना स्मूथ पेस्ट तैयार करें। तो अब इसको हम साइड में रख देते हैं और अगली तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक बाउल जिसके अंदर शामिल करेंगे हम डेढ़ टेबल स्पून बेजल सीड्स, जिसको हम लोग बोलते हैं तुगमा लगा। इसमें हम शामिल करेंगे आधा कप के करीब पानी। तो अब हम अच्छी तरह से मिक्स करके देना है ताकि ये सारे पानी के अंदर सोख हो जाए। और फिर हमने इसको रखना है पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट बाद क्या होगा, ये सारे फूल जाएगा, ये साइज़ में डबल हो जाएगा। तो यहाँ पर एक बड़े बर्तन लिया है जिसमें हमारे शरबत को पकाना है। सबसे पहले मैं डालूंगी यहाँ पर दो कप दूध। यहाँ पर मैंने फ्रेश मिल्क लिया है, आप कोई सा भी मिल्क ले सकते हो। तो मैंने डाल दिया है। और आप यहाँ पर मैं डालूंगी हरी इलायची को। तो मैंने इस तरह से तोड़ कर डाला ताकि फ्लेवर जो है ना अच्छी निकलेगा। अब हम धीमी आंच में इसे पकाएंगे। अब यहाँ पर हम डालेंगे वन बाई टू कप। यहाँ पर मैंने शक्कर इस्तेमाल कर रहा हूँ, आपको कितना मीठा खाना पसंद है उस हिसाब से आप डाल दीजिए। ऐसे ही दूध में मीठा थोड़ा कम ही अच्छी लगते हैं। और इसे हम शक्कर डालने के बाद हम धीमी आंच में पकाएंगे। तो अब इस दूध को हम छोड़ देते हैं दो से तीन उबल आने तक। तब तक हम एक गोल बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक बाउल। बाउल के अंदर अब हम ऐड करेंगे यहाँ पर two tablespoon custard powder. Custard powder जो कि आपको वेनिला फ्लेवर का ही लेना है। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है। थोड़ा सा हम पानी डाल के इसका एक स्मूथ सा गो, गोल तैयार कर लेना है, कोई लम्स वगैरह नहीं रहे इस तरह से। देखिए मैंने कर लिया है, इसे अलग रख देते हैं। हमारे दूध में यहाँ पर अच्छे खासा उबाल आ गया है। अब हम यहाँ इसके अंदर शामिल करेंगे बादाम का जो पेस्ट है ना, इसका पेस्ट। तो इस बादाम का जो पेस्ट है ना, ये मिक्स करने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्स करना है, कंटिन्यू इसे चलाना है, क्योंकि हमने यहाँ पर पेस्ट किया हुआ बादाम मिक्स किया है। तो इसे दूध जो है ना हमारे नीचे से जलना चालू हो जाएगा या तो लग जाएगा नीचे। तो इसके लिए हम कंटिन्यूसली इसे चलाना है।
अब इस उबलते हुए दूध के अंदर हम शामिल करेंगे वेनिला कस्टर्ड का गोल। तो गोल डालने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि ये धीरे धीरे ठीक होने लग जाएगा। देखिए ऐसे ही हमने मिक्स कर लेते हैं ताकि कोई लम्स वगैरह नहीं रहे। इस तरह से हम मिक्स करते हुए पाँच मिनट और इसे पकाएंगे। तो कस्टर्ड ऐड करने के बाद दूध को हमें तीन से चार मिनट और पकाना है, क्योंकि हमारा जो कस्टर्ड का कच्चा पना है ना वो निकल जाए। तो यहाँ पर पूरी तरह से पक गया है। चलिए इसे अब हम निकाल के ठंडा कर लें। दूध हमारे ठंडा हो चुका है। इसको मैंने दो से तीन घंटा फ्रीज़र में रख दिया है। ये काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो गया है। अब इस दूध के अंदर हम शामिल करेंगे वेजल सीड्स, जिसको हमने भिगो के रखा था पानी में। तो आपने देखा होगा ये जब हमने भिगोया था क्वांटिटी में कितना कम थे, अब ये क्वांटिटी में कितना ज़्यादा बढ़ गया है और कितने अच्छे से फूला है, काफ़ी ज़्यादा जेली के जैसा दिख रहा है। अब हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। एक एक दाना हम दूध के साथ मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह से तुखमा लगा को मैं दूध के साथ मिक्स कर लिया है। एक एक दाना को मैंने अलग कर लिया है। तो यहाँ पर इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा बादाम से गार्निश करके दे रही हूँ। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हो, पिस्ता से भी कर सकते हो, दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। चलिए अब जाके इसे फटाफट सर्व करते हैं। यहाँ पे बन चुकी है बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही रिफ्रेशिंग और हेल्दी हमारी बादाम दूध का शरबत। तो आप लोग चाहे यहाँ पर बर्फ़ का जो क्यूब है ना वो शामिल कर सकते हो, लेकिन मैंने इस शरबत को दो से तीन घंटा फ्रीज़र में रख देता, इसलिए ज़रूरत नहीं है। ये काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो गया है। रमज़ान के लिए ये बेस्ट रेसिपी है, क्योंकि रमज़ान में रोज़ादारों के लिए इस तरह का शरबत घर पर ज़रूर बनाएँ। तो ये जो शरबत है ना इफ्तार के लिए एकदम परफेक्ट है, क्योंकि इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं है, ज़्यादा सामान भी नहीं है, कम टाइम में बनकर बिल्कुल पंद्रह से बीस मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। तो रमज़ान स्पेशल रिफ्रेशिंग दूध और बादाम का शरबत का रेसिपी आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और घर पर आप ज़रूर बनाएं, आपको फैमिली को बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आज का इस वीडियो यहाँ पर एंड करो। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।